नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको मेरी चैनल में फिर से एक बार मैं हूँ आपकी वही अंजली मेरे होटों पर लवज भी अब तेरी तलब लेकर आते हैं तेरे जिक्र से महकते हैं तेरे सज़ते में बिखर जाते हैं जी हाँ आपने सही सुना हम आज के डेली लाशी फल की बात कर रहे हैं सबसे पहले आज की दिन जिनका बर्ड है या फिर मारी जनवर्सरी है उनको मेरी तरफ से धेर सारी गुड विशिस तो चलिए अब शुरू करते हैं किसी के काम करने का एक्शन ही आपके अंदर मोटिवेशन लाता है सक्सेस की सबसे खास बात है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है दूसरों के चहरे हम याद रखें हमारी ऐसी फित्रत नहीं लोग हमारा चहरा देखकर अपने फित्रत बदलने ऐसी हमारी फित्रत है शायद ये चहरा मेरा नहीं है लेकिन कुछ चहरे देखकर मुझे मेरा चहरा बदलने का मन करता है जो किसी के फैन है उनका कभी कोई फैन नहीं बनता बिना दूरी तै किये हुए कही दूर आप नहीं बहुन सकते अगर ख्वाईश कुछ अलग करने की है तो दिल और दिमा के बीच बगावत लाजमी है जिस काम में काम करने की हद पार ना हो फिर वो काम किसी काम का नहीं होता मुनाफे का तो पता नहीं लेकिन बेचने वाले तो यादों को भी कारोबार बना कर बेच देते हैं जो सही करने की हिम्मत उसे में होती है जो गलती करने से नहीं डरते तब तक अपने काम पर काम करें जब तक कि आप सफल नहीं हो जाते कभी-कभी किसी के जनून को देख कर अपने आप में जनून आ जाता है लग का तो पता नहीं लेकिन अफसर जरूर मिलते हैं महनत करने वालों को या तो आप अपनी जरनी में लग जाओ नहीं तो लोग आपको अपनी जरनी में शामिल कर लेंगे अगर सूरज की इतना जलना है तो रोज उगना बड़ेगा इतना काम करिये कि काम भी आपका काम देखकर ठक जाए सबसे पहले में आपको बताया दूँ कि अजाब के लिए जो है भागिशनी रंग रहने वाला है और इंच कर और चला की नमबर है वो नमबर आठ बन रहा है आज के लिए तो ग्रहों के सिदी कोई चीज़ प्रकार वनी हुई है सितारे कहते हैं कि परिवार से रिलेटिद जो बाती है वो आपके मन के खिलाफ होने के वज़े से लोगों के प्रती आपके विचार बदलने ही लगेंगे अगर आपको कोई आर्थिक प्रकति मिलती है तो उसका फायदा आपके परिवार को भी हो सकता है नई प्रॉपची लेने का विचार बहुत ही पढ़िया रहेगा आप ले सकते हैं लेकिन वास्तु विशेशक्य के द्वारा मिला मार्क दर्शन जादा बैटर रहेगा इस सम मेस्कर एतनी बढ़िया रिजल डेखने को मल सकते है आपको इससे बढ़िया रिजल देखने को मिल सकते हैं आपको साथ में आज कैए लोगों को शरेभ में कहीं दर्प वगेरा भी भी हो सकती है अज धार्मिक क्रिया कलपों में जादा अब बीजी रहेंगे किसी धार्मे की यात्रा का भी योग बन रहा है आज का भायों के साथ सबंद बहुत ही पढ़िया रहेंगे पुराने तनाव से मुक्ति मिलती निज़र आएगे बच्चों का उनके सुक्सविदाओं से रिलेटिर वस्त्व के लिए शॉपिंग क भी बोड बन सकता है पच्चे काफी शॉपिंग करेंगे आज के तन जरा अपने जेव धीली रखकर चलिएगा लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि दूसरों के मुद्द में ठांग मत तड़ाईएगा नहीं तो आपका अफमान हो सकता है बीच में पिता की किसी बात की अब प्रगति कर पाएंगे आपके जीवन के बारे में दूसरों के क्या राय है और दूसरों की सोच को जादा महत्त्व देने की वजह से आपके अंदर पोटेंशिल होने की बावजूद भी आप उसका फायदा नहीं उठा पाएंगे अपने जो विचार है उनका दारा बढ़ा आपको जो है अपने आपको चींज करना होगा बदलाब लाने होंगे जैसा महौल चल रहा है अगर आप खुद को अपडेट नहीं करेंगे तो लोग आपको ओल्ड फैशन कहेंगे जो कि बिल्कुल वे इच्छी बात नहीं है आज आपको जो है सबसे आगे निकलने की कोश करनी चाहिए और समय के रहते आपको हर चीज बदलनी चाहिए सिरकारी कामों को पूरा करने के लिए दिन बहुत ही बढ़िया कहा जा रहा है विरोधियों की प्लानिंग्स को धवस्त करें और अच्छे प्रणाम मिल सकते हैं आपको प्रशन साभी मिल पाए कि लोग आप से खुद के फैज जो पर्सनल मामले हैं उन चीजों से लिट इसलाह मशुरा ले सकते हैं आपसे कुल मिलाकर समय पूरन रोप से आपके पक्ष में हैं इसका बहतरी नोप्यों कीजेगा लेकिन जरा सिलापरवाही की वज़ए से कुछ चीजे आज इधर उदर हो सकती हैं जिस बात करते हैं बिजनस और करेड की आज वेविसाणे में कुछ प्षोस और खास फैसले होने की वज़र हो सकते हैं वालब फैसले हो सकते हैं कुछימ इंपॉर्टन तो आपको ये फैसले लेने चाहिए और सोज समझ कर Important लोगों के समपर्क में आपकी कारे बनते नजर आएंगे नौकरी में पद्दौनती मिल सकती है, प्रमोशन होगा Office में महाल जो हैं आपके पक्ष में रहेंगे परिसितिया अनकूल बनी हुई है दिक्कत वाली कोई बात नहीं नौकरी में बद्लाव लाने का प्रतन बड़ी महनत के बाद सफलता परदान करेगा आपको आज कारोबारी जो हलात है वो भी सुदरते नजर आ रहे हैं वे पार मीविस्तार से लेटी यूजनाय पन सकते हैं उनमें चोटी मोरी परिशान ही आएं के लेकिन आप उन करने में उसे सफलत हासल कर सकते हैं आज आज आपके जो मीटिंग हैं किसी राजनित्य कीसी भी हो सकती है जो कि आगे चलकर फायदे बंद रहेगा आपके लिए आज आपके जो काम है कुछ हड़ तक रुग भी सकती हैं लेकिन जाबतर लोगों की पूरेण होते नजर आ रहे हैं अफसरों के साथ आपके जो रिष्टे हैं उनमें काफी सुधार होता नजर भी आ सकता है सहय कर्मी और सहय योगी के साथ आपका जो सहय योगात्मा का रवया है वो बढ़िया रहेगा पहले से जादा आपका जो रवया है वो ठीक ठाक बना रहेगा वाल्स आपसे बहुत खुश रहेंगे जो लोग मार्केटिंग का काम करते हैं उनके लिए थकावत भड़ा दिन रह सकता है आज अब काफी बीजी भी रहने वाले हैं और आपको दिन जो है काफी ठीक ठाक नहीं लगेगा थोड़ा चिटशीटा पना आपको देखने को मिल सकता है अपने आप में तो आपको इस बात का ध्यान रखना है वैतिकी एक शेत्र से जुड़े लोगों को प्राइवेट प्रेक्टिस के बारे में सोचना उचित रहेगा आगे चलकर आपको बहुत ये बढ़िया चीज देखने को और उपलब्धी देखने को मिल सकती है अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज की लव लाइफ की लव लाइफ कहती है कि जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर नराजगी रह सकती है आज जरा अपने रवये को चेंज कीजे थोड़ा सा लेकिन ध्यान रखेगा कि घर की बाते बाहर मत जाने दीजेगा अज आपको हर पहलों को सोच समझ कर हल निकालना है फिजोल की चुकती विदिया हैं उनमें समय जरा जाया मत कीजेगा पती-पत्ने के सबंद में बहुत इच्छे रिलेशन बने रहेंगे आप एक दूसरे के साथ कहीं बाहर भी चाह सकते हैं टाइम स्वन करने के लिए विवास से रेलेडिट प्रगती हो सकती है लेकिन थोड़ी देर लगेगी इसमें साथ में आज आपकल जो कुराना हुआट का हुआ कोई पैसा है वह बी मिल सकता है परिवारिक वात्ता वरन सुहार्द पुन रहेगा नए मेहमान की आहत हो सकती है यानि कि जो लोग विवाद करना चाहते है उनकी जिंदगी में कोया सकता है या पिजो लोग पहले से शाध चल रही शरेरिक समस्या में सुधार होगा, अपना खयाल रखिए क्योंकि ये दिन बहुत ही मिले जुले रहेंगे, क्योंकि ठंड बढ़ रही है तो आपको मच्छलों से साथ धान रहना होगा, आप उर्जावान और स्वस्ता महसूस कर पाएंगे आपको जारतर, और हाँ सा स्वस्ता को लेकर चिंता बनी रहेगी, इसलिए लापरवाही जारा बिलकुल भी मत कीज़ेगा, तो चलिए बढ़ते हैं बंत में आज की विशेश उपाई की तरफ, तो विशेश उपाई कहता है कि आज आपको जहें सद्गुरु के द्वारा लिएगे, नाम का अभ्यास करना चाहिए, सिमरन करना चाहिए, उससे बहुत ही आपके जो काम है, बंते तो नज़र आएंगे, लेकिन आपको अध्यातनिक उन्ती भी बढ़ती नज़र आएगी, इसलिके साथ ही आज गुप्तरुप से दान दान पुन करें, गौँशाला में कुछ दान दीजिए, आपूलीगा, धन्यवाइदे